नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है soil science world YouTube channel में। आप यहां पर देख सकते हो Agriculture University Kota की ओर से Direct Recruitment निकली है। मैं इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी दूंगा, कौन-कौन सी पोस्ट आई है, यहाँ पर आपका कितना पेमेंट रहेगा, फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या रहेगी। तो दोस्तों, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर हिंडोली, जो Agriculture University Kota के अंडर आता है, अभी हाल ही में नया कॉलेज खुला है, इसमें यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकली है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो एक सितंबर को यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकली है। यहाँ पर अखबार में आया गया है ये गेस्ट फैकल्टी पर आपका यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट के लिए। आप यहाँ पर नोट कीजिएगा, आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म चौदह सितंबर से पहले पहले यहाँ पर भेजना है। अब हम डिटेल से बात करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर हिंडोली में पोस्टिंग निकली है यहाँ पर गेस्ट फैकल्टी की। सबसे पहले आप यहाँ पर वेबसाइट देख लीजिएगा कि A U Kota dot O R G, यहाँ पर जाकर आपको एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है। आगे आप यहाँ पर मैं आपको बता चुका हूँ कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ, फॉर्म यहाँ पर फिल करके भेजना है चौदह सितंबर तक। आगे हम बात करते हैं आपकी कौन-कौन सी पोस्ट है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हॉर्टिकल्चर की एक पोस्ट है, बायोकेमिस्ट्री या बायोटेक्नोलॉजी की एक पोस्ट है, फॉरेस्ट्री की एक पोस्ट है, मैथमेटिक्स की एक पोस्ट है, एग्रोनॉमी की एक पोस्ट है, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन की एक पोस्ट है, फिजिकल एजुकेशन की एक पोस्ट है और इंग्लिश की यहाँ पर एक पोस्ट है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो लगभग आठ पोस्टें आई गई है आठ डिफरेंट डिपार्टमेंट में। आगे हम बात करेंगे दोस्तों कि आपको पेमेंट कितना मिलेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो as a assistant professor guest faculty के लिए आपको यहाँ पर आठ सौ रुपये पर आवर मिलेंगे। आगे मैं बात करूँगा आपके सिलेक्शन प्रोसीड्यूर की। तो आप यहाँ पर देख लीजिए कि आपका सिलेक्शन यहाँ पर मेरिट लिस्ट के बेसिस पर होगा, आपका पूरा स्कोर कार्ड बनेगा यहाँ पर और उसके बेसिस पर आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। एज लिमिट की मैं बात करूँगा तो आप एज लिमिट देख सकते हो अप टू सिक्सटी फाइव ईयर आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो और आपको कोई टी ए डी ए यहाँ पर नहीं मिलेगा। आगे आप यहाँ पर सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपकी मार्कशीट की, सर्टिफिकेट की आपको यहाँ पर एप्लीकेशन के फॉर्म के साथ लगानी है। आगे आप यहाँ पर देख सकते हो क्वालिफिकेशन क्या-क्या मांगी है। एक तो आपके यहाँ पर बैचलर डिग्री होनी चाहिए, उसके बाद आपको यहाँ पर मास्टर डिग्री होनी चाहिए जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई कर रहे हो विद मिनिमम 55% मार्क्स। और मास्टर डिग्री के साथ आप यहाँ पर देख सकते हो आपको नेट कंपलसरी मांगा गया है। और नेट के साथ आप यहाँ देख सकते हो आपका जो रिसर्च पेपर एक पब्लिश होना चाहिए, इसकी रेटिंग नास की रेटिंग चार से कम नहीं होनी चाहिए।
आगे हम यहाँ पर देख सकते हैं कि कोई पीएचडी स्टूडेंट है यहाँ पर पीएचडी प्रोग्राम में, वो भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और ये आपको दिया गया है पीएचडी प्रोग्राम के लिए क्या क्या क्राइटेरिया है यहाँ पर कि पीएचडी की डिग्री आपकी रेगुलर होनी चाहिए, एवेल्यूशन दो एक्सटर्नल एग्जामिनेशन के द्वारा होना चाहिए यहाँ पर। आगे दोस्तों मैं यहाँ पर बात करूँगा आपके, तो आप यहाँ पर देख सकते हो डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है वो पीएचडी मांगा गया है, आपका पीएचडी होना चाहिए। आगे आप यहाँ पर देख सकते हो ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, तो आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाएगा। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिल करना है और इसके साथ आपका आपके डॉक्यूमेंट अटैच करना है सेल्फ अटेस्टेड करके। आगे आप यहाँ पर देख सकते हो कि स्कोर कार्ड दिया गया है आपका, कि आपका स्कोर कार्ड कैसे बनेगा। 80% यहाँ पे एकेडमिक बैकग्राउंड के दिए गए हैं आपके यहाँ पे, और आगे आपके डिफरेंट मार्क्स दिए गए हैं, देख सकते हो। तो टोटल 100 मार्क्स है, 20 मार्क्स आपके इंटरव्यू के रहेंगे। आगे आप यहाँ पर एक चीज़ नोट कीजिएगा, अगर आपके स्कोर कार्ड में मिनिमम 50% मार्क्स बनते हैं तो आप यहाँ पर इंटरव्यू के लिए एलिजिबल रहेंगे। आपको 50% मिनिमम मार्क्स लाना यहाँ पर ज़रूरी है।
दोस्तों, ये एक नोटिफिकेशन था जो Agriculture University Kota की ओर से आया हुआ है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों।